Manipur के नोनी जिले में रेलवे कंस्ट्रक्शन साइट पर 30 जून को हुए भीषण landslide को राज्य के इतिहास में इस तरह की सबसे खराब घटना माना जा रहा है। इस हादसे में प्रादेशिक सेना के 15 जवान और 5 आम नागरिकों की मौत हो गई। मिट्टी में कई लोग अभी भी दबे हुए हैं। ये जिंदा होंगे या नहीं, कोई नहीं कह सकता है। राज्य में इस साल landslide में इक्यासी लोगों की मौत हो चुकी है। मिट्टी में दबे लोगों के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। इस बीच नागरिक प्रशासन ने एजई नदी के निचले इलाकों में रहने वाले नागरिकों को सावधानी बरतने और landslide से नदी पर बने बांध के टूटने की आशंका के कारण जगह खाली करने को कहा है। इस बीच Manipur के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने अपने मंत्रियों के साथ घटना स्थल का दौरा किया और बचाव अभियान की समीक्षा की। सीएम एन बीरेन सिंह ने मरने वालों के परिजनों को पांच पांच लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपए के मुआवजे की घोषणा की है। उन्होंने इस घटना को इतिहास का सबसे दर्दनाक हादसा बताते हुए कहा कि यह राज्य के इतिहास में सबसे खराब घटना है। इस दुखद हादसे में इक्यासी लोग खोए हैं हमने। 18 टेरिटोरियल आर्मी के शवों का रेस्क्यू किया गया है। अभी भी 55 लोग फंसे हुए हैं। मिट्टी के कारण सभी शवों को निकालने में दो तीन दिन का समय और लगेगा। आपको बता दें कि Manipur में 29 जून को देर रात नोनी जिले में Tupul railway station पर बड़े पैमाने पर landslide हुआ था। घटना बुधवार आधी रात के करीब उस वक्त हुई जब जिरीबाम से राजधानी इम्फाल तक बनने वाली रेलवे लाइन की सुरक्षा के लिए टेरिटोरियल आर्मी का एक कैंप वहां तैनात था। दरअसल जिरीबाम को इम्फाल से जोड़ने के लिए एक रेलवे लाइन का निर्माण हो रहा था, जिसकी सुरक्षा के लिए 107 टेरिटोरियल आर्मी के जवानों को तैनात किया गया था। इस landslide में कई जवान अभी भी दबे हुए हैं, ऐसी आशंका बताई जा रही है। प्रशासन ने यात्रियों को कई सड़कें मलबे से बंद होने से नेशनल हाईवे सैंतीस से न गुजरने की सलाह दी है। फिलहाल रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। खबरों में इतना ही। अपडेट्स के लिए देखते रहिए Vibrant Live News, निर्भय सत्य, जनता की आवाज।